आप सभी का आपके अपनी YouTube channel super concept classes में स्वागत है। और कुछ दिनों से आप लोगों का लगातार बार बार कमेंट्स आ रहा है, आप लोग बोल रहे हैं कि सर हमारा नया एग्जाम का पैटर्न क्या होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप लोगों का नया एग्जाम का पैटर्न क्या होगा। और देखिए अभी ये ऑफिशियल अपडेट नहीं है, बल्कि एक अनुमान लगाया जा रहा है, आप लोगों का कुछ इस प्रकार हो सकता है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि हर एक तक ये वीडियो पहुंच जाए। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि आप लोगों का यहाँ पर मॉडल पेपर भी जारी होगा, तो आपको इसी चैनल पर मॉडल पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन कराया जाएगा। इसलिए अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। और जैसे ही आप लोगों का एग्जाम का पैटर्न आ जाता है, मैं क्या करूंगा आप लोगों के लिए, जब तक मॉडल पेपर जारी नहीं होता है तब तक मैं सैंपल पेपर जारी करूंगा। और सैंपल पेपर से आप लोग तैयारी करेंगे और सैंपल पेपर जो होगा उसका जो पीडीएफ होगा मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप पर, व्हाट्सएप ग्रुप पर दे दूंगा और उसका सॉल्यूशन भी कराऊंगा। तो आप लोग वीडियो पर बने रहिएगा सर, वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिए। तो देखिए सबसे पहला बात जो आप लोग जानते हैं कि इस साल आप लोगों का दो एग्जाम होने वाला था, एक था आपका टर्म वन और एक था आपका टर्म टू। लेकिन पेपर में अभी जो फिलहाल अपडेट आया हुआ है, बोला जा रहा है कि जो आपका टर्म वन और टर्म टू होने वाला था ये दोनों अलग अलग नहीं होगा, बल्कि एक साथ आप लोगों का अब एक ही परीक्षा होगा। और ये जो आपका एक परीक्षा होगा ना, इसका जो सिलेबस रहने वाला कंप्लीट जो आपका पचहत्तर प्रतिशत सिलेबस है, पचहत्तर प्रतिशत सिलेबस से ही आप लोगों का यहाँ पर एग्जाम होने वाला है और पचहत्तर प्रतिशत सिलेबस से ही आप लोगों का यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाएगा। और कल के पेपर का जो अपडेट है, देखिए कल के पेपर में क्या बोला गया है कि पहले की तरह ही परीक्षा होगी, मतलब पहले जिस प्रकार से आप लोगों का एग्जाम होता था बिल्कुल उसी प्रकार से एग्जाम होने वाला है। तो आप लोग ना सबसे पहले इस चीज को समझिए, ठीक है। यहां से आपको एक आइडिया मिलेगा कि आप लोगों का एग्जाम का जो नया पैटर्न है, नया पैटर्न क्या होने वाला है। और मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि आप लोगों का जो एग्जाम का जो डेट है, जैसे कि बोला गया कि आप लोगों का अप्रैल में एग्जाम होगा, तो क्या वाकई में ही अप्रैल में एग्जाम होगा, इसके ऊपर भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि आपका जो एग्जाम का यहाँ पर जो पैटर्न होने वाला है, क्या पैटर्न होने वाला है। तो देखिए यहां पर अगर पहले का बात किया जाए तो पहले में क्या होता था, आपका अस्सी नंबर का आपका थ्योरी होता था और बीस नंबर का आपका या तो प्रैक्टिकल होता था या फिर इंटरनल असेसमेंट होता था, ये चीज होता था। और इस पर क्या था हमारा चालीस दस और चालीस दस का हमारा कंसेप्ट था। मतलब टर्म वन में क्या होना था, चालीस नंबर का हमारा जो लिखित परीक्षा होना था और दस नंबर का इंटरनल असेसमेंट या फिर प्रैक्टिकल था। फिर टर्म टू में भी वही सिस्टम था, चालीस नंबर का हमारा लिखित परीक्षा होना था और दस नंबर का हमारा क्या था, इंटरनल असेसमेंट या फिर प्रैक्टिकल। और अगर बात किया जाए जो इस साल का हमारा जो पैटर्न था क्या था, टर्म वन जो था हमारा, टर्म वन हमारा कंप्लीटली ऑब्जेक्टिव था। टर्म टू जो था हमारा ऑब्जेक्टिव भी था और सब्जेक्टिव भी था। और यहां पर देखिए टर्म टू में जो अधिकतर जो फोकस किया गया है ना, सब्जेक्टिव के ऊपर अधिकतर फोकस था हमारा। अगर बात किया जाए तो यहां पर हमारा जो टर्म वन था ये चालीस नंबर का था और टर्म टू भी हमारा चालीस नंबर का था। और देखिए जो टर्म वन है ना, टर्म वन, तो टर्म वन का मॉडल पेपर भी जारी हुआ था।
देखिए मॉडल पेपर जारी करना मतलब देखिए एक्चुअल में कहा जाए तो इसमें बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगता है, हर एक क्वेश्चन को देखना, हर एक क्वेश्चन को करना। तो यहाँ से देखिए कंक्लूजन निकलेगा जो अभी मैं आपको बताऊंगा। और देखिए यहाँ पर ये जो आपका 40 नंबर का होना था ना, इसमें कुल मिलाकर 40 क्वेश्चन था और एक क्वेश्चन आपका एक नंबर का था और यहाँ पर 40 क्वेश्चन आपका 40 नंबर का था सर। तो यहाँ से आप एक चीज समझ सकते हैं कि अगर इसका अगर मॉडल पेपर जारी हुआ था ना, इसका तो मॉडल पेपर जारी हुआ था टर्म वन वाला का, तो मॉडल पेपर जो चीज जारी हुआ था बच्चे अधिकतर जो तैयारी किए थे अभी टर्म वन का ही अधिकतर तैयारी किए थे। ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो टर्म टू का ना, टर्म टू का मतलब कुछ ही ऐसे बच्चे होंगे जो टर्म टू का पढ़ाई कर रहे हैं कि ये टर्म टू का भी पढ़ाई स्टार्ट नहीं हुआ है, इसका सिलेबस अभी कंप्लीटली नहीं हुआ है कवर, ठीक है। तो जाहिर सी बात है सर जो टर्म वन का जो है ना आपका, देखिए 40 क्वेश्चन जो यहाँ पर आपका ऑब्जेक्टिव था जो 40 नंबर का था, ये तो आपका रहेगा ही रहेगा, इसमें कोई यहाँ पर चेंजिंग नहीं होने वाला है क्योंकि इसका मॉडल पेपर भी छप छप चुका था, मॉडल पेपर से बच्चे प्रैक्टिस कर चुके थे, बहुत सारे टीचर या फिर मैक्सिमम टीचर्स बच्चों को तैयारी भी करवा चुके थे मॉडल पेपर से। तो यहाँ पर जो आपका टर्म वन का जो पैटर्न था, यानी जो 40 आपका जो यहाँ पर जो 40 क्वेश्चन जो ऑब्जेक्टिव था ना, ये तो आपका रहेगा ही रहेगा, ये आपका रहेगा, गारंटी है ये रहेगा आपका, ठीक है, ये आपका रहेगा क्योंकि इससे बच्चे प्रैक्टिस कर चुके हैं, इसको बच्चे एकदम अच्छे तरीके से पढ़ चुके हैं। अब जो भी चेंजिंग होगा या फिर जो भी होगा ना आप लोगों का, ये टर्म टू में जो भी चेंजिंग वगैरह जो भी होने वाला है टर्म टू में आप लोगों का चेंजिंग होगा। यहाँ पर जैसे टर्म टू में बोला गया था कि हमारा सब्जेक्टिव भी होगा, कुछ क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव, यानी कि जो एकदम जो छोटे छोटे टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कि शॉर्ट क्वेश्चंस हो गए, वन लाइनर क्वेश्चंस हो गए, फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चंस हो गए, ये सब भी पूछा जाएगा। तो जो भी चेंजिंग होगा यहाँ पर आपका टर्म टू में होगा। तो अभी अगर एक कंक्लूजन अगर यहाँ पर निकाला जाए कि अगर आप लोगों का अगर देखा जाए कि अभी आप लोगों का क्या पैटर्न होने वाला है, तो अभी जो आप लोगों का होगा ना अस्सी बीस का यहाँ पर पैटर्न चलेगा, अस्सी बीस का पैटर्न चलेगा। बीस नंबर जो आपका होने वाला है, बीस नंबर आपका प्रैक्टिकल या फिर जो आपका इंटरनल असेसमेंट होता है, ठीक है, यहाँ पर आपका बीस नंबर का ये हो जाएगा, यानी कि प्रैक्टिकल या फिर इंटरनल असेसमेंट। और यहाँ पर ये जो आपका अस्सी नंबर होगा ना, अस्सी नंबर में से देखिए अस्सी नंबर में से चालीस नंबर तो आपका जो टर्म वन वाला था ये तो आपका रहेगा, क्योंकि इसमें बहुत मशक्कत हुआ है, बहुत मेहनत किया गया है जैक के द्वारा, बच्चों के द्वारा, टीचर के द्वारा, सबके द्वारा, तो ये तो चीज आपका रहेगा। और अभी जो चालीस नंबर होगा, चालीस का जो सब्जेक्टिव होने वाला है, इसी के ऊपर अभी डिस्कस चलेगा और इसी से कुछ आप लोगों का कंक्लूजन निकलेगा। और आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है क्योंकि पैटर्न के साथ साथ आप लोगों का मॉडल पेपर भी जारी होगा। और जब मॉडल पेपर जारी होगा ना तो वहां से आपको एक आइडिया मिलेगा कि नहीं भाई हमें किस प्रकार से पढ़ना है, किस प्रकार से तैयारी करना है, हमें कहां से कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा, कितना क्वेश्चन लंबा लंबा है, कितना क्वेश्चन छोटा है, कितना ऑब्जेक्टिव है, कितना फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चन है, हर एक चीज आपको वहां से पता चल जाएगा। तो मॉडल पेपर का आप लोग इंतजार करिए।
और जैसे कि बोला गया है कि एक सप्ताह के भीतर आप लोगों का हो जाएगा, हो सके कि मान के चलिए एग्जाम का डेट निकाल दिया जाए, या फिर अगर मान के चलिए अगर एग्जाम का पैटर्न भी जारी हो जाता है ना, तब भी कोई इशू नहीं है, तब भी चलो भाई पढ़ने में मजा आएगा, हमें तो एक आइडिया मिल जाएगा। और बहुत सारे बच्चे अभी भी बोल रहे हैं कि सर हमारा एग्जाम कैंसिल होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है सर, आपका हंड्रेड परसेंट एग्जाम होगा, एग्जाम में कोई इशू नहीं है, एग्जाम होकर रहेगा। इसलिए आप लोग क्या करिए, जो पहले आपने टर्म वन का जो पढ़ कर रखा है, टर्म वन का जो भी आप लोगों का मॉडल पेपर है, या फिर टर्म वन का आपने जो गेस पेपर खरीदा हुआ है, या फिर टर्म वन का आपका जो भी नोट्स है, ठीक है, आप लोग पढ़ाई करते रहिए टर्म वन का, क्योंकि टर्म वन का भी यहाँ पर वेटेज है। जब पचहत्तर प्रतिशत सिलेबस बोला जा रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपका टर्म वन का भी रहेगा और टर्म टू का भी रहेगा। यहाँ पर कोई आप लोग को यहाँ पर छूट नहीं दिया जाने वाला है, मतलब दोनों चीज रहेगा। अब बात यह रहा कि कम टाइम अगर आपको दिया जा रहा है तो सब्जेक्टिव वाला जो पोर्शन है, यानी कि जो टर्म टू वाला जो पोर्शन है, उसमें कुछ कमी हो सकता है, कुछ उसका पैटर्न चेंज किया जा सकता है, हो सके यहाँ पर और मतलब क्वेश्चन यहाँ पर ऑब्जेक्टिव हो, तो जैसे भी होगा पता चलेगा। लेकिन अभी आपका अगर यहाँ पर अगर इन शॉर्ट अगर शॉर्टकट में अगर मैं बात करूं तो टर्म वन का जो आपका पैटर्न था ये आपका रहेगा, चालीस क्वेश्चन यहाँ पर जो ऑब्जेक्टिव टाइप का था ये रह सकता है, और टर्म टू में ही जो भी चेंजिंग होगा टर्म टू में आपका चेंजिंग होगा। अब चलिए बात करते हैं एक एक करके। जैसे कि देखिए जो आपका मॉडल पेपर है, मॉडल पेपर का अगर मैं बात करूं तो मॉडल पेपर में आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। मॉडल पेपर का मैं कंप्लीट सॉल्यूशन आपको इसी चैनल पर दूंगा, जैसे मैं पहले भी दे रहा था जब आपका आया था ना जो टर्म वन का मॉडल पेपर, मॉडल पेपर हर एक मॉडल पेपर का हर एक क्लास के बच्चों को मैं यहाँ पर करा रहा था एक एक करके, तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, हर एक क्लास के स्टूडेंट्स को यहाँ पर कंप्लीट सॉल्यूशन मिल जाएगा। और देखिए जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि सर हमारा जो एग्जाम है, एग्जाम कब हो सकता है, जैसे कि पेपर में दिया गया कि जो हमारा एग्जाम है शायद अप्रैल में हो सकता है। तो देखिए सर अगर मैं बात करूं तो समझिए कि जनवरी हमारा खत्म होने चला, ठीक है, जनवरी का जैसे कि सत्ताईस तारीख हो गया तो जनवरी में वो ज्यादा दिन नहीं, जनवरी समझिए खत्म हो गया। अगर अप्रैल में परीक्षा होता है जैसे कि पेपर में बोला गया है, तो आपके पास टाइम है फरवरी और मार्च का, दो महीना का टाइम है। और देखिए सर दो महीने के टाइम में मतलब इतना बड़ा सिलेबस, यानी कि पचहत्तर प्रतिशत का जो आधा सिलेबस था, ठीक है, पचहत्तर प्रतिशत का जो आधा सिलेबस टर्म टू में हमें पढ़ना था, इतना चीज तो नहीं हो पाएगा, इतना चीज तो नहीं हो पाएगा। तो जाहिर सी बात है कि आपका देखिए फरवरी मार्च का यहाँ पर ये जो टाइमिंग है, हो सके आपका जो एग्जाम होगा ना अप्रैल के लास्ट में होगा या फिर मई के फर्स्ट में आप लोगों का एग्जाम होगा, यही दो चीज हो सकता है। लेकिन यहाँ पर जो अनुमान है ना, देखिए अप्रैल में आप लोगों का एग्जाम होने का चांस थोड़ा कम है, तो मान के चलिए मई में आप लोगों का एग्जाम होगा। और देखिए सबसे पहला बात, जैसे कि पहले भी अगर देखा जाए तो देखिए जो हमारा टेंथ और ट्वेल्थ में जो होता है ना, देखिए टेंथ और ट्वेल्थ में जो होगा, टेंथ और ट्वेल्थ के बाद ही नाइन और इलेवन का कुछ होता है, मतलब एक महीना बाद मान के चलिए, एक महीना बाद, ठीक है। अगर मान के चलिए कि अगर हमारा टेंथ ट्वेल्व का एग्जाम अप्रैल में अगर हो जाता है, सपोज इधर मान के चलिए, तो नाइन और इलेवन का कब होगा, मई में होगा। और मान के चलिए टेन और ट्वेल्व का अगर मई में एग्जाम होता है तो बस मई के बाद आप लोग समझ सकते हैं कि जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई, तो जून में आप लोगों का यहाँ पर नाइन और इलेवन का एग्जाम होगा।
ऐसा हो सकता है। और खैर कोई दिक्कत नहीं है, जैसे कोई अपडेट मिलेगा आप लोगों को बताया जाएगा, तो आप लोग हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।